हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel MDM Tech2Vision में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो का मेरा टॉपिक है, ये अपना यहाँ पे शो कर रहा होगा एक छोटा सा optocoupler है। जो optocoupler इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो आती है, सभी सर्किट में आइसोलेट के लिए हमारे ये optocoupler का सबसे ज़्यादा यूज होता है। तो देख लीजिए ये optocoupler हमारी ये 4 पिन की और optocoupler है। मार्केट में 4 pin, 6 pin, 8 pin, 12 pin भी ये मार्केट में अवेलेबल है। तो देख लीजिए ये हमारा डॉट वाला भाग है। डॉट वाले में ये 1 नंबर के पिन है, ये 2 है, ये 3 है और 4 नंबर की। तो आज के वीडियो में 4 नंबर वाला optocoupler होता है, इसका पिन नंबर है 1 2 3 4। इसका आईसी का नंबर है optocoupler का PC817। तो इसका नंबर है PC817 है, PC817 है। तो आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा PC817 है। optocoupler है। optocoupler सभी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में सबसे ज़्यादा यूज होता है। तो ये हमारे optocoupler में जो 4 नंबर वाली पिन मैंने बताई है, इसमें से देख लीजिए 1 number, 2 pin, 2 number pin, 3 number और 4 नंबर की पिन। तो इसमें यहाँ पे छोटा वाला डॉट दिखाई दे, मैंने डॉट बताया, यहाँ से गिनती की जाती है। तो 1 2 3 और 4 ये 4 नंबर की optocoupler है। तो optocoupler किसी सर्किट में यूज होता है, जो पावर सप्लाई की जो सर्किट होती है, तो पावर सप्लाई की सभी सर्किट में ये यूज होता है। तो आपको यहाँ पे देख लीजिए ये भी पावर सप्लाई की सर्किट है। तो यहाँ पे आपको ये छोटा सा आइसोलेट के लिए ये PC817 use किया है। इसके साथ ये छोटा सा चार्जर आता है, मोबाइल चार्जर में भी यहाँ पे PC817 use किया है। तो ये हमारा PC817 है, 1 2 3 4 नंबर वाली पिन। इसके बाद ये हमारे पास दूसरे DD3D setup box का एक पावर सप्लाई है। तो सेटअप बॉक्स का पावर सप्लाई में यहाँ पे इसको भी यूज़ किया हुआ है। देख लीजिए यहाँ पे ये हमारे 1 नंबर की पिन है, ये 1 नंबर की पिन है, ये 2 3 4। तो ये पावर सप्लाई में सभी पावर सप्लाई आइसोलेट के लिए यूज होता है। तो देखते हैं ये कैसे यूज होता है, क्यों यूज होता है।
तो ये पावर सप्लाई में ये PC817 का यूज हुआ है। तो PC817 में क्या होता है, आइसोलेटर के यूज होता है, जो इनपुट और आउटपुट के बीच में आइसोलेशन के लिए इलेक्ट्रिकल आइसोलेशन इसको बोलते हैं। तो इसको देख लीजिए यहाँ पे दो पॉइंट है, 1 और 2 नंबर की पिन। तो 1 और 2 नंबर की पिन पे क्या लगता है, एक छोटी सी LED लगती है। LED का फुल फॉर्म होता है लाइट इमिटिंग डायोड। तो यहाँ पे छोटी सी LED लगती है और यहाँ दूसरा नंबर है 3 और 4 नंबर का, दोनों के बीच में कुछ भी कनेक्शन नहीं है। ये PC817 में ये 1 या 2 नंबर की जिसमें यहाँ पे LED लगती है और ये 3 और 4 नंबर की पिन में यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगता है, जो फोटो ट्रांजिस्टर लगता है। फोटो ट्रांजिस्टर का भी यूज कर सकते हो, फोटो रजिस्टर का भी यूज सकते हो, फोटो डायोड का भी यूज कर सकते हो आप। और यहाँ पे मैंने बताने वाला हूँ जो फोटो ट्रांजिस्टर का यूज किया है। तो समझ लो optocoupler में LED तो एक ही लगती है, तो LED यहाँ पे एक फोटो LED लगती है और यहाँ पे क्या लगेगा, फोटो ट्रांजिस्टर लगता है। इसकी जगह ट्रायक भी लगा सकते हो, फोटो डायोड भी लगा सकते हो, फोटो रजिस्टर भी लगा सकते हो। इसलिए मैं ये बताने वाला हूँ कि किसी आप इलेक्ट्रॉनिक्स में क्वेश्चन में भी पूछा जाता है LED के optocoupler में LED का है दूसरा क्या लग सकता है सामने, तो photo diode, photo resistor, SCR, triac, photo transistor. तो यहाँ पे मैंने फोटो ट्रांजिस्टर का यूज किया है। तो ये फोटो ट्रांजिस्टर, ये यहाँ पे निशान दिख रहा होगा, ये फोटो ट्रांजिस्टर, ये ट्रांजिस्टर हमने यूज किया है NPN transistor. तो यहाँ पे जब भी आप यहाँ इनपुट देते हो आइसोलेशन के लिए, तो ये देख लीजिए हमारी सर्किट है, सर्किट में पीछे वाला सर्किट है, देख लीजिए ये हमारी पूरी प्राइमरी सेक्शन है, AC section है, ये हमारी सेकेंडरी सेक्शन जो DC voltage होता है पूरा। यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे कुछ भी कनेक्शन नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो PC817 लगी हुई है हमारी ये, तो PC817 signal को ट्रांसपोर्ट करने के लिए यूज़ करता है। तो ये PC817 हमारी इलेक्ट्रिकल सिग्नल जब यहाँ पे देते हैं LED को, तो LED को जब यहाँ पे सप्लाई देते हो हम बोलते हैं इसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल। इलेक्ट्रिकल सिग्नल को यहाँ पे LED प्रकाशित होती है, ग्लो होती है। तो आपको यहाँ पे अंदर का स्ट्रक्चर है तो आपको यहाँ पे दिखाई नहीं पड़े, लेकिन यहाँ पे जब सप्लाई होगी तो यहाँ पे अंदर का स्ट्रक्चर मैं बताने वाला हूँ। तो देख लीजिए यहाँ पे अंदर का स्ट्रक्चर क्या होता है, प्रकाशित होता है। तो कौन सा कन्वर्ट होता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जब दिया तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को लाइट कन्वर्ट के लिए प्रकाशित करता है। प्रकाशित सिग्नल को यहाँ पे सिग्नल को ट्रांसफर करता है। क्या करता है, विद्युत सिग्नल में, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में ट्रांसफर करता है। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सिग्नल जब देते हो तो यहाँ पे प्रकाशित होता है, तो प्रकाशित सिग्नल को यहाँ पे ये ट्रांजिस्टर द्वारा यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में ट्रांसफर होता है। तो ये optocoupler सिर्फ ये आइसोलेटेड के लिए यूज होता है। ये हमारा इनपुट सेक्शन है, ये आउटपुट सेक्शन, बीच में कुछ भी कनेक्शन नहीं है। वो आपको पहले समझ लेना है कि ये optocoupler में LED और फोटो ट्रांजिस्टर दोनों में कुछ भी बीच में कुछ अंतर नहीं। लेकिन ये क्या होता है, यहाँ पे जब आप इनपुट सिग्नल दोगे तब आउटपुट यहाँ पे के LED glow होगी। तो ग्लो होगी से कारण यहाँ से प्रकाश होने से यहाँ पे इसके प्रकाश एक अपना बेज है, यहाँ बेज पे जाएगा, बेज पे जाएगा, यहाँ पे इसका सिग्नल ट्रांसफर होके यहाँ पे एमीटर में जाएगा। यहाँ पे कलेक्टर में से जो भी सिग्नल जाएगा यहाँ पे होके एमीटर में सिग्नल जाएगा। तो आपको वही देखना है कि आइसोलेटेड करके यहाँ पे जब LED glow होगी तो ये ग्लो होने से यहाँ पे इसका कनेक्शन होगा, कनेक्शन हो गया, यहाँ पे इसकी सिग्नल ट्रांसपोर्ट होगी। ये सिर्फ सिग्नल ट्रांसफर करने के लिए होती है, वोल्टेज के लिए नहीं होता है। optocoupler सिर्फ सिग्नल ट्रांसफर करने के लिए होती है। ये optocoupler नॉर्मली स्विच जैसा काम करती है, अभी नॉर्मली ओपन जैसे ही काम कर रही है, स्विच की जगह स्विच की टाइप काम कर रही है। लेकिन यहाँ पे जब इनपुट सिग्नल दोगे तो यहाँ पे आउटपुट लेने के लिए स्विच नॉर्मली क्लोज हो जाएगी। अभी आप इनपुट नहीं दिया है तो क्या होगा, स्विच हमारी नॉर्मली ओपन होगी। जब आप यहाँ पे सिग्नल दोगे तो यहाँ पे आउटपुट हमारा क्लोज हो जाएगा, तो यहाँ से इसका कनेक्शन हो जाएगा। तो आप इसको optocoupler बोलते हैं। optocoupler में यहाँ पे LED और एक ट्रांजिस्टर का यूज किया हुआ है। वो नॉर्मल ये करंट फ्लो करता है, तो फ्लो कैसे करता है, तो यहाँ से जब सिग्नल दोगे तो कलेक्टर है हमारा, तो ये हमारा क्या है, कलेक्टर है, ये हमारा क्या है, बेज है, और ये हमारा एमीटर है ट्रांजिस्टर का। तो जब सिग्नल यहाँ करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो होने से यहाँ एमीटर में जाएगा। तो ये optocoupler का उपयोग सिर्फ इलेक्ट्रिकल आइसोलेशन के लिए यूज होता है। तो दोस्तों देख लीजिए, किसी भी यहाँ पे कुछ सप्लाई नहीं है, दोनों कनेक्शन अलग अलग है। अब मैंने पहले भी बताया, ये प्राइमरी सेक्शन है और सेकेंडरी सेक्शन को सिग्नल ट्रांसपोर्ट करने के लिए हम optocoupler का यूज़ करते हैं। तो optocoupler का यूज़ जब इलेक्ट्रिकल सिग्नल देते हो, इलेक्ट्रिकल सिग्नल का यहाँ पे प्रकाश सिग्नल में कन्वर्ट करके फिर भी यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सिग्नल देता है, इसलिए इसको इलेक्ट्रिकल आइसोलेटेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, इलेक्ट्रिकल आइसोलेटेड भी बोल सकते हो, ऑप्टोकपलर भी बोल सकते हो, ऑटो आइसोलेटर भी बोल सकते हो, फोटो कपलर भी बोल सकते हो। इसलिए optocoupler इसको माना गया है। इसको क्या क्या काम है, IPC 817 optocoupler का इनपुट आउट के बीच में जो आइसोलेट करता है, तो आइसोलेट के लिए हम यहाँ से स्विच की जगह यूज कर सकते हो। किसी भी पावर सप्लाई होता है SMPS, ये हमारे DDPD setup box का पावर सप्लाई इसमें हमने यूज किया है, तो आप ऐसा ही उसका यूज कर सकते हो। इसके लिए मैं आपको एक बार पहले टेस्टिंग करता हूँ मल्टीमीटर से।
तो हमारे पास ये सर्किट में लगा हुआ है पावर सप्लाई सर्किट है। सर्किट में ये optocoupler लगा है, तो मल्टीमीटर से हम कैसे इसको चेक करते हैं, तो देख लीजिए यहाँ पे ये शो कर रहा है आपको, ये pc817 optocoupler है। ये दोनों LED भाग, ये वाला LED वाला भाग मैंने देख लीजिए, ये हमारा LED वाला तो कौन सा नंबर 1 2, तो ये हमारा 1 2 है। यहाँ पे नॉच है, तो आपको नॉच से पता चल जाएगा कि ये 1 या 2 है और 3 और 4 नंबर का है। तो 1 या 2 नंबर क्या है, डायोड है। तो पहले मल्टीमीटर को यहाँ पे डायोड की रेंज में आपको रखना है। तो यहाँ से मल्टीमीटर से मैं चेक करता हूँ, देख लीजिए आपको कुछ भी शो नहीं कर रहा है। एक साइड देख लीजिए इधर, और इसको मैं मल्टीमीटर से प्रॉब चेंज करके क्या हुआ, ये क्या हुआ, LED एक साइड रेजिस्टेंस बता रही, एक साइड रेजिस्टेंस नहीं बताई, क्योंकि इसका ये वाला प्लस ये माइनस की जगह माइनस मिले यहाँ पे लगा दिया मल्टीमीटर का, यहाँ पे प्लस लगा दिया, तो ऐसा रीडिंग शो करेगा। इसको मैं प्रॉब चेंज करता हूँ, यहाँ पे रीडिंग शो नहीं करे, एक बार फॉरवर्ड बता रहा है LED और एक बार रिवर्स बायस बता रहा है, तो ये साइड हमारी सही है। इसको शॉर्टिंग पूरी दोनों साइड रेजिस्टेंस यहाँ पे शो करना नहीं चाहिए, नहीं तो क्या होगा, optocoupler खराब हो गई। और ये 3 और 4 नंबर का जो कनेक्शन है, तो ये 3 और 4 नंबर जो हमारा है वो क्या है, अपना ट्रांजिस्टर। तो कौन सा, ये कलेक्टर और एमीटर है। बेस तो सिर्फ अंदर के लिए है, तो एमीटर और कलेक्टर बीच में हमको चेक करना है। तो ये हमारा एमीटर है और एक कलेक्टर है, देख लीजिए दोनों साइड रेजिस्टेंस नहीं बताना चाहिए। और फिर भी आप कंटिन्यूटी की मल्टीमीटर से रेंज में रख के किसी भी दोनों साइड ऐसे लगाएंगे आप, तो मैं 3 और 4 नंबर मैंने लगा, लेकिन आपको यहाँ पे कंटिन्यूटी शो करेगा, तो समझ लो आपका ये optocoupler खराब हो गया। इस तरह 1 या 2 नंबर जो LED है, LED जो शॉर्ट हो गई होगी अंदर optocoupler में, तो क्या बताएगा, कंटिन्यूटी शॉर्टिंग बताएगा। बीप बजेगा तो बीप बजने से भी आपको पता चलेगा ये हमारा optocoupler खराब हो गया है। तो ये optocoupler आइसोलेशन के लिए यूज होता है। तो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल को प्रकाश सिग्नल कन्वर्ट करके फिर भी प्रकाश सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। ये सिर्फ सिग्नल को ही कन्वर्ट करता है। और इसमें दो यूज होता है, यहाँ पे LED use होती है, दूसरा यहाँ पे ट्रांजिस्टर यूज करके ये optocoupler बनता है। तो इसका टेस्टिंग मैं सर्किट भी बनाने वाला हूँ दोस्तों, तो आप इस वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे इस वीडियो के नीचे छोटा सा कमेंट बॉक्स में कमेंट में लिख सकते हो, तो मैं इस दूसरा वीडियो भी इसका सर्किट प्रैक्टिकली बना के आपको बताऊंगा। तो मैं उम्मीद रखता हूँ दोस्तों हमारा ये optocoupler का वीडियो आपको पूरा समझ आ गया होगा। इसमें कुछ क्वेरी लग रही हो तो मैं कमेंट में लिख सकते हो दोस्तों। उम्मीद रखता हूँ हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हमारा जय हिंद जय भारत।